वास्तु शास्त्र के नियमों के पालन करने से इंसान अपने करियर को सुख में बना सकता है। कई बार ऐसा होता है कि व्यक्ति को अधिक मेनत करने के बाद भी मनचाही नौकरी नहीं मिलती। अगर आप भी इस समस्या का सामना कर रहे हैं तो बास्तु शास्त्र के उपाये आपके लिए बेहत कलापकारी हो सकते हैं। बास्तु शास्त्र में ऐसे कई उपायों के बारे में बताया गया है जिनको करने से व्यक्ति मंचाही नौकरी हासिल कर सकता है। उजेन के पंडित आनंद आपको इसके बारे में बता रहे हैं। वास्तु के मुताविक पीला रंग सकारात्मक्ता को दर्शाता है और ये रंग सफलता का प्रतीक भी माना जाता है। ऐसे में नौकरी के स्थान पर पीला रंग इस्तिमाल करना चाहिए। अगर आप कई इंट अगर जलूरी समान रखावा है जिसके आवशकता नहीं अनवासक समागरी अगर रखी भीए घर में तो उससे हटा दिया जाए और उस जगह की उस दिसा की और की अच्छी से सफाई किए और अच्छी से रख रकाव किया जाए। उससे नौकरी आने का अत्यादिक संकेत हो स्वस्टूएं रखी जा सकती हैं और उत्तर जिसा में सफाई हमेशा रखें वह भगवाण कुवेर का प्रतीग है इसलिए ही महाँ पर सकर आत्मा के उड़ा सकते और भगवान कुवेर पुज़ lockर और ऌस इसथान पर उत्तर डिसा में जो घर में इूंकि पोधें होते हैं उन पोधों को रखा जाए तथा हरीयाली लखे जाए घर में हरी बस तो में तो होता है हरा रंग प्रतिक है सकारात्मक्ता का तो उसे नए नए सकारत्मक्त विचार आते हैं तदा हर्याली जो ना उस्चा का प्रतिक होता है इसलिए हरे पोधे घर में रखे जाए और भगवान कुबेर जी महाराच का धियान करते वे उत्तर दिसाव में सफाई रखी जाए तो उसे नोकरी का लाव होता है तदा नोकरी जल्दी जल्दी उपाय आने लगते हैं मोकरी के अवसर अफ्राब तो होते हैं इसलिए उत्तर दिसाव में भगवान कुबेर जी का धियान करते वे महां पर वस्तुए अनावस्तुवों को ना रखें तो ता सफाई रखें ये वीडियो जो दिश के द्वारा दी गई जान